Hello students, welcome to VidyaInstitute. Class 10th ApplicationOfTrigonometry का क्वेश्चन करेंगे आज की क्लास में। A boy standing on a horizontal plane finds a bird flying at a distance of 100 metre away from him at an elevation of 30 degree. तो पहले हम इसी की फिगर बनाते हैं, फिर आगे देखेंगे। जितना भी पढ़ा है उसके हिसाब से क्वेश्चन में क्या गिवन है, a boy standing on ground. मान लो यहाँ पे कोई बॉय खड़ा हुआ है और a bird flying at a distance of 100 metre at an elevation of 30 degree. यहाँ से 30 डिग्री के एलिवेशन पे और 100 मीटर की डिस्टेंस पे एक बर्ड को वो देखता है। तो हम ले लेते हैं यहाँ से ए बी। अब आगे पढ़ते हैं। A girl standing on the roof of a 20 meter high building. A girl standing on the roof of 20 meter high building. अब 20 मीटर हाई बिल्डिंग पे वो गर्ल खड़ी है, तो कहाँ पे लेंगे हम उसको, आगे पढ़ना पड़ेगा। Find the angle of elevation of the same bird be 45। अभी तक भी ये क्लियर नहीं है कि हम गर्ल को कहाँ पे लेंगे। अब आगे लिखा हुआ है both the boys and girls are on the opposite side of the bird. तो अब क्लियर हो गया कि दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं। यहाँ पे बॉय है तो हम यहाँ पे लेंगे कि ये गर्ल है और ये 20 मीटर हाई बिल्डिंग पे है। ठीक है, तो ये कितना हो गया हमारा 20 मीटर। और यहाँ से वो सेम बर्ड का जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो कितना देखती है, 45 डिग्री। अब एंगल ऑफ एलिवेशन 45 डिग्री कहाँ से होगा, फिगर कंप्लीट कर देता हूँ। हॉरिजॉन्टल से होगा, इसलिए कौन सा एंगल 45 होगा, ये वाला एंगल 45 होगा, है ना। और ये वाला एंगल कितना गिवन है क्वेश्चन में, 30 डिग्री। तो इस तरह से हमने फिगर अपनी कंप्लीट कर ली है। अब करते हैं, देखो क्वेश्चन में क्या पूछा है। क्वेश्चन में पूछा है find the distance of the bird from the girl, यानी हमें बी सी फाइंड करना है। ठीक है, तो फिगर के हिसाब से हम लिख देते हैं फ्रॉम फिगर Distance between girl and bird, दोनों के बीच की डिस्टेंस हमारी कितनी है, बी सी। ठीक है, इसके अलावा क्वेश्चन में हमने क्या-क्या बनाया है, ए बी कितना है, 100 मीटर, और angle B A E 30 degree, angle B C F 45 degree and, और हमें क्या नज़र आ रहा है कि सी डी और ई एफ दोनों 20 मीटर है। तो हमने पहले ये सारा फिगर के बारे में लिख दिया। अब हम क्वेश्चन करेंगे। बी सी हमें फाइंड करना है, तो हमें बी सी पे ध्यान रखना पड़ेगा। तो सबसे पहले इन ट्रायंगल ए ई बी ध्यान से देखेंगे, ए ई बी में B E upon A B perpendicular upon hypotenuse sine 30। तो बी ई हमें पता नहीं है, ए बी कितना है 100, साइन 30 वन बाई टू। तो यहाँ से हम बी ई निकाल लेते हैं 50 मीटर। ठीक है, तो मैं यहीं पे कर देता हूँ ताकि फिगर दिखती रहे। अब हम क्या करेंगे, बी एफ कितना हो गया, फिगर में से देखेंगे बी एफ कितना हो गया, B E minus E F यानी 50 माइनस 20 30। तो आसान क्वेश्चन था, बस अब हो जाएगा in triangle B F C. तो बी एफ सी में हमें बी सी फाइंड करना है, तो perpendicular upon hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse sine theta, और साइन की वैल्यू कितनी होती है, सॉरी बी एफ आएगा यहाँ पे, तो बी एफ है हमारा 30, बी सी फाइंड करना है और ये वन बाई रूट टू, तो B C equal to thirty under root two metre, ये हमारा आंसर हो गया। अगर क्वेश्चन में अंडर रूट टू की वैल्यू गिवन होती है तो हम वो भी पुट कर देते हैं, और नहीं गिवन है तो हमें कोई ज़रूरत नहीं है पुट करने की। तो 42.30 मीटर ये हमारा आंसर हो गया। तो उम्मीद है सभी को आ गया होगा समझ में। स्क्रीन पे अभी प्लेलिस्ट नज़र आ रही होगी आपको ApplicationOfTrigonometry की, जिसमें ज़्यादातर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे। Thank you very much.